Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का अपडेट स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बताना चाहता हूँ। मैं जो भी न्यूज़ कवर करूँगा इस वीडियो में, उस सब न्यूज़ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जिसको जाके पढ़ना है वो जाके पढ़ सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला अपडेट। तो आज का पहला अपडेट आ रहा है इंडिया की रेटिंग से। इंडिया की जो ग्रोथ रेट है वो 2023 में 7.2 परसेंट रहेगा, ऐसा आंकड़ा लगाया है स्ट्रीम रेटिंग एजेंसी ने। तो देखते हैं 2023 में इंडिया का ग्रोथ रेट क्या रहता है। इसी के साथ हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट अपडेट की। हमारा नेक्स्ट अपडेट आ रहा है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया से। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने की तरफ है, ऐसा कहा है इंडिया का कॉमर्स मिनिस्टर पीयूष गोयल जी। तो बहुत जल्द देखने को मिल सकता है कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं। तो ये एक अच्छी बात होगा इंडिया के लिए, क्योंकि इस पेंडेमिक में हमको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट के ऊपर फोकस करना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया एक बहुत बड़ा मार्केट है इंडिया के एक्सपोर्ट के लिए। इसी के साथ हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट अपडेट की। हमारा नेक्स्ट अपडेट आ रहा है UAE और इंडिया से।
मिनिस्टर
मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने कहा है कि इंडिया और UAE का जो ट्रेड है वो 2030 तक 250 बिलियन डॉलर तक पहुंच जाएगा, ऐसा कॉमर्स मिनिस्टर जी का कहना है।
पीयूष गोयल
तो अगर अभी भी देखें तो UAE इंडिया का सबसे बड़ा बिजनेस पार्टनर है, यूएस नंबर वन पे है और UAE सेकंड या थर्ड स्पॉट पर है इंडिया के सबसे बड़ा एक्सपोर्टर में से।
एक्चुअली तो
UAE इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा मार्केट है और उस मार्केट को हम 2020-30 तक 2030 तक हम 250 बिलियन डॉलर तक पहुंचाना चाहते हैं, ऐसा कहा है मिनिस्ट्री ने।
हम कॉमर्स
ये एक अच्छी बात है इंडिया की एक्सपोर्ट मार्केट के लिए। इसी के साथ हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट अपडेट की। हमारा नेक्स्ट अपडेट आ रहा है नौकरी डॉट कॉम से, जो नौकरी डॉट कॉम है, जो कि हायरिंग सर्च प्लेटफॉर्म है। उनका एक सर्वे में वो कहा है कि हायरिंग अभी इंडिया में प्री पेंडेमिक लेवल तक पहुंच गया है। मतलब कोविड आने से पहले जितना हायरिंग हो, हो रहा था उसी लेवल तक हायरिंग अभी पहुंच चुका है, ऐसा उन्होंने कहा है। तो एक अच्छी खबर है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ी से रिकवर कर रहे हैं। इसी रिकवर ने इंडिया की ग्रोथ को बढ़ा सकता है। इसी के साथ हम देखते हैं हमारा लास्ट अपडेट की तरफ। आज का लास्ट अपडेट आ रहा है यूपीआई से। यूपीआई ने 2022 में ही वन ट्रिलियन डॉलर का ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड को छू चुका है। एक रिकॉर्ड हाई है अभी तक यूपीआई ने। तो एक अच्छी बात है कि यूपीआई ने 84.45 लाख करोड़ का ट्रांजैक्शन कर चुका है। तो वन ट्रिलियन डॉलर ट्रांजैक्शन नहीं किया था, लेकिन अभी इसी रिकॉर्ड को ही यूपीआई ने तोड़ चुका है और वन ट्रिलियन डॉलर का ट्रांजैक्शन कर चुका है। इसी के साथ इस वीडियो होता है ख़त्म। अगर आपको ऐसे ही और वीडियो देखना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। Thanks for watching this video.